हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आज के सेशन में। मेरा नाम है शिव तिवारी और आशा करता हूं कि आप सभी बेहतर होंगे। तो गाइज आज से एक नया सेशन स्टार्ट करने जा रहे हैं जिसमें हम लोग टॉप डेली करंट अफेयर जो न्यूज़ है उनको कवर करने जाएंगे। और आज के लेक्चर में हम लोग कवर करने जा रहे हैं ट्वेंटी थर्ड अगस्त के टॉप करंट अफेयर न्यूज़। ठीक है, तो इसका एक पैटर्न रहेगा। सबसे पहले हम लोग नेशनल इंटरनेशनल जो भी इंपॉर्टेंट अपडेट्स उनको कवर करेंगे, फिर important schemes and programmes campaigning जो भी सरकार के द्वारा लॉन्च किए गए हैं उनको कवर किया जाएगा, फिर बैंकिंग एंड फाइनेंस पर आएंगे, फिर उसके बाद डिफेंस साइंस एंड टेक्नोलॉजी, ठीक है, उसके बाद important appointment, books and author और obituaries, national and international day. तो इसमें से जो जो इंपॉर्टेंट करंट अफेयर मुझे लगेगा कि हाँ इसके एग्जाम में आने के चांसेस है तो उनको जरूर हम लोग कवर करने जाएंगे, बट ये ब्रीफ मैनर में कवर करने जाएंगे जिससे आपका एक ओवरऑल रिवीजन हो जाए। और इस करंट अफेयर पर आधारित मैं क्या किया करूंगा कि हर एक वीक में एक वीकली करंट अफेयर का एमसीक्यू कंडक्ट कर लूंगा तो आपकी प्रैक्टिस आसानी से हो जाएगी। ठीक है गाइस, तो स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को। सेशन स्टार्ट करने से पहले गाइज ये मेरा ब्रीफ इंट्रोडक्शन है। मेरा नाम शिव तिवारी है और मुझे सिक्स प्लस ईयर का टीचिंग एक्सपीरियंस और अभी तक की टीचिंग जर्नी में गाइज मैं एक लाख से ज़्यादा बच्चों को ट्रेन कर चुका हूँ। फर्दर अपडेट के लिए इस लेक्चर की पीडीएफ के लिए आप ये मेरा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिएगा जिसका नाम है जीके बाई शिव तिवारी। आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी और अगर आपकी कोई भी क्वेरी है तो आप मुझे व्हाट्सएप नंबर पर मुझे मैसेज ड्रॉप कर सकते हैं। चलिए गाइज स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले शुरुआत करेंगे नेशनल और इंटरनेशनल न्यूज़ से, जिसमें कुछ अभी हाल ही में पैक्ट और एग्रीमेंट हुए हैं उससे रिलेटेड अपडेट पढ़ने जाएंगे। ठीक है गाइज, तो अभी हाल ही में जो आंध्र प्रदेश की वाई एस जगमोहन रेड्डी सरकार है, इन्होंने एक एग्रीमेंट किया है, एक टाई अप किया है Reliance retail and Alana group के साथ। ठीक है, और इस एग्रीमेंट की मदद से जो राज्य सरकार है ये जो महिला बचत गट होते हैं, सेल्फ हेल्प ग्रुप या फिर ज्वाइंट लायबिलिटी ग्रुप, तो इनको फाइनेंशियल असिस्टेंस प्रोवाइड करने जाएगा। और ये जो फाइनेंशियल असिस्टेंस है इसका अमाउंट याद रखिएगा अराउंड 18,750 रुपए रहेगा पर ईयर प्रत्येक महिलाओं को। और ये जो प्रायोरिटी तौर पर दिया जाएगा S C, S T and OBC. ठीक है, तो इस प्रोग्राम का जो मुख्य एम है वो यही है कि ये जो महिला बचत गट से जुड़ी हुई महिलाएं हैं इनकी फाइनेंशियल और इकोनॉमिक कंडीशन को बेहतर करना। और इसके लिए एक पर्टिकुलर प्रोग्राम भी लॉन्च किया गया था जिसका नाम था वाई एस आर चेउठा स्कीम। ठीक है, और इसके लिए जो पर ईयर लगभग सरकार फंड अलोकेट करने जाएगी वो रहेगा सिक्स थाउजेंड सेवन हंड्रेड करोड़ रुपए। नेक्स्ट अपडेट में दो प्रोग्राम है। ठीक है, एक प्रोग्राम है सबसे पहले जो मध्य प्रदेश की सरकार ने लॉन्च किया है सीनियर सिटीजन्स के लिए, और दूसरा है जो उत्तर प्रदेश की सरकार ने एक टाई अप किया है इसराइल के साथ। ठीक है, तो सबसे पहले उत्तर प्रदेश का हम लोग कवर करते हैं। तो अभी हाल ही में उत्तर प्रदेश की जो योगी सरकार है उन्होंने टाई अप किया है इसराइल के साथ। ठीक है, Agreement with the water resources ministry of Israel. तो इस एग्रीमेंट के तहत ये जो बुंदेलखंड का सूखा ग्रसित क्षेत्र है जहाँ पर हर साल बारिश जो है बहुत कम होती है, तो इस क्षेत्र को ड्रिप इरिगेशन की मदद से आ, सिंचाई की सुविधा प्रोवाइड की जाएगी, क्योंकि ये जो एरिया है बुंदेलखंड का, हर साल यहाँ पर कम बारिश होती है और बारिश कम होने से जो किसान हैं उनकी पैदावार भरपूर या प्रॉपर नहीं हो पाती है। तो इस एग्रीमेंट की मदद से इस बुंदेलखंड के सूखाग्रस्त क्षेत्र को ड्रिप इरिगेशन की मदद से सिंचाई की फैसिलिटी यानी कि जो पानी की सुविधा है वो मुहैया की जाएगी। तो जो पानी की दिक्कतें हैं वहाँ पे उनको कम किया जा सकेगा। और दूसरा, अभी हाल ही में मध्य प्रदेश ने एक कैंपेनिंग लॉन्च किया है जिसका नाम है एक संकल्प बुजुर्गों के नाम। सो गाइस, इसमें क्या होगा कि आ, सरकार के द्वारा जो एल्डर यानी कि सीनियर सिटीजन है, अभी हाल ही में आ, आपने बहुत सारे वीडियोस देखे होंगे सोशल मीडिया पे शेयर किए गए कि बहुत से फैमिली में ऐसे भी लोग रहते हैं कि जिनके बच्चे दूसरे राज्यों में हैं या फिर दूसरे कंट्रीज़ में जॉब कर रहे हैं। तो ऐसे जो सीनियर सिटीजन हैं उनको इस लॉकडाउन में बहुत सी प्रॉब्लम्स का सामना उठाना पड़ा। वो बाहर जाकर के अपने खाने के लिए प्रॉपर चीज़ें नहीं अरेंज कर पाए या अपने लिए जो मेडिसिन है उनका अरेंजमेंट नहीं कर पाए। तो इन्हीं सभी चीज़ों का जो अरेंजमेंट है सरकार के द्वारा किया जाएगा, जिसका नाम रखा गया है एक संकल्प बुजुर्गों के नाम। So in this campaigning the police are taking care of the elderly people from the food to their health. तो ये सरकार है, जो राज्य सरकार की पुलिस है, ये इन बुजुर्ग लोगों का खाने से लेकर के उनके स्वास्थ्य तक की चीज़ों का ध्यान रखेगी। ठीक है गाइस, अब चलते हैं बैंकिंग इकोनॉमी एंड फाइनेंस की ओर। तो इसमें हाल ही में एक अपडेट है एचएसबीसी की यहाँ पर बात करने जा रहे हैं, जिसका नाम है हाउसिंग। ठीक है, आप इसके बारे में जानते होंगे, हांग हाँ Hong Kong Shanghai banking corporation पहला बैंक। ठीक है, पहले बैंक की अगर हम बात करने जाएं तो वो तो कोई दूसरा था जो 1860 में आया, लेकिन अठारह चौसठ या तिरसठ के आसपास ये दूसरा बैंक आया था जिसका नाम था एचएसबीसी। ठीक है, और इंडिया का लार्जेस्ट, इंडिया में लार्जेस्ट ये फॉरेन ऑपरेटर बैंक हुआ करता था, लेकिन अभी हाल ही में इसने कुछ सेक्टर्स में अपने फंक्शंस बंद कर दिए हैं। लेकिन इंडिया में जो सबसे पहले एटीएम फैसिलिटी है ये एचएसबीसी के द्वारा ही लेके आई गई थी। ठीक है, तो इन्होंने एक नई डिपॉजिट फैसिलिटी लॉन्च की है डिपॉजिटर्स को अट्रैक्ट करने के लिए, जिसका नाम है ग्रीन डिपॉजिट, जिस पर हायर इंटरेस्ट रेट मुहैया किया जाएगा compare to saving saving deposits. और इसके अंडर जो भी फंड कलेक्ट होगा तो उस फंड का इस्तेमाल बैंक करने जाएगा ग्रीन इनिशिएटिव को फाइनेंस अलोकेट करने के लिए, जिसमें renewable energy, clean transportation, pollution prevention and control, green building, sustainable waters, ये कुछ एरियाज रहेंगे गाइस। ठीक है, चलिए दूसरा बात करते हैं और दूसरे कोलैबोरेशन की और पैक्ट की, जिसमें आईबीएम के साथ एक अभी हाल ही में कोलैबोरेशन हुआ है एनएसडीसी का। तो इस पैक्ट के तहत क्या किया जाएगा, एक ऐसा डिजिटल प्लेटफॉर्म तैयार किया जाएगा जिसकी मदद से बहुत सारे यूथ्स के लिए ऑनलाइन जो है video courses, online learning application को डेवलप किया जा सके। ठीक है, तो ये कोलाबोरेशन हुआ है आईबीएम और एनएसडीसी का। एनएसडीसी के बारे में आप सभी जानते ही जानते हैं guys, national skill development corporation. ठीक है गाइज, तो इसमें बहुत से कोर्सेज डेवलप किए जाएंगे और लगभग ये जो कोर्स होंगे 18 से 22 साल के बच्चों के लिए रहेंगे और लगभग 60 प्लस आवर्स की लर्निंग फैसिलिटी इन प्लेटफॉर्म पर अवेलेबल रहेगी गाइस। ठीक है, दूसरा जो एग्रीमेंट हुआ है एक स्पोर्ट्स से रिलेटेड अपडेट है। स्पोर्ट्स से रिलेटेड आपको मालूम है जो ओलंपिक था, ठीक है, वो टोक्यो जापान में होस्ट होने जा रहा था, लेकिन कोरोना की वजह से उसको पोस्टपोन किया गया। अब ये पहुंच गया है 2021 में। तो इसमें ये बोला गया है कि इसका जो ऑफिशियल स्पॉन्सर है वो आइनॉक्स ग्रुप को अभी हाल ही में मिल गया है। ठीक है, तो ये याद रखिएगा ये कहाँ होने जा रहा है, टोक्यो जापान में कंडक्ट होने जाएगा गाइज। और कोरोना की वजह से 2020 में इसका जो इवेंट था ऑर्गेनाइज होना था उसको पोस्टपोन करके अब ये शिफ्ट किया गया है आपका 2021 में, जो जुलाई 23 जुलाई से लेके रहेगा 8 अगस्त तक। ठीक है, चलिए अब कुछ इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट और रिजिग्नेशन से रिलेटेड टर्म हम लोग पढ़ लेते हैं। तो अभी हाल ही में जो राजीव कुमार जी हैं रिटायर्ड ब्यूरोक्रेट्स, तो इनको अपॉइंट किया गया है इलेक्शन कमिश्नर अशोक लवासा की जगह पर। आप जानते हैं कि इलेक्शन कमीशन की अगर हम बात करने जाएं तो तीन बंदे होते हैं, जिसमें से दो कमिश्नर होते हैं और एक होता है सीईसी, चीफ इलेक्शन कमिश्नर। ठीक है, तो वो इस समय जो हैं आपके सुनील अरोरा साहब हैं। ठीक है, सुनील अरोरा साहब हैं। और दूसरे थे एक जिनका नाम था अशोक लवासा, ये कमिश्नर्स में इंक्लूडेड थे गाइस। ठीक है, तो अभी हाल ही में इनकी जगह पर जो नया अपॉइंटमेंट हुआ है राजीव कुमार का, तो ये याद रखिएगा राजीव कुमार जी को अपॉइंट किया गया एज अ इलेक्शन कमिश्नर और ये अपॉइंटमेंट किया जाता है प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के द्वारा। और जो आपके सीईसी है मुख्य इस समय निर्वाचन आयुक्त की अगर हम बात करने चाहें तो वो कौन है, सुनील अरोरा साहब। और इससे पहले भी राजीव कुमार के बारे में आपने पढ़ा है, ये पहले फाइनेंस सेक्रेटरी भी रह चुके हैं, फिर आपके नीति आयोग में वाइस चेयरमैन भी रह चुके हैं और हाल ही में इनको अभी चेयरपर्सन भी बनाया गया था पब्लिक इंटरप्राइज सिलेक्शन बोर्ड का। नेक्स्ट जो अपॉइंटमेंट है वो अश्विनी भाटिया का है। तो अश्विनी भाटिया जी अपॉइंट किए गए हैं SBI में एज अ मैनेजिंग डायरेक्टर, और पहले भी ये SBI में थे लेकिन पहले इनकी पोस्ट थी डिप्टी मैनेजिंग डायरेक्टर की, और अब ये डिप्टी मैनेजिंग डायरेक्टर से अपॉइंट किए गए हैं एज अ मैनेजिंग डायरेक्टर। ठीक है गाइस, लास्ट में एक बुक्स की हम लोग बात करते हैं, बुक्स एंड ऑथर की। तो अभी हाल ही में जो फेमस ऑथर है, नाम आपने सभी ने सुना ही होगा, इनका नाम है।
चेतन भगत, जिनकी एक बड़ी पॉपुलर बुक आई थी हाफ गर्लफ्रेंड, ठीक है। तो उन्होंने की एक दूसरी बुक आ रही है जिसका नाम है वन अरेंज्ड मर्डर, ठीक है। तो अरेंज्ड जो मैरिज होती है उसी पर बेस्ड ये एक कहानी है जिसका नाम है वन अरेंज्ड मर्डर, और इसके ऑथर का नाम याद रखिएगा, ऑथर का नाम है चेतन भगत। सो गाइस ये था आज का अपडेट, आशा करता हूँ कि आपको पसंद आया होगा गाइस, ठीक है। तो आप ये डेली करंट अफेयर देखते रहिएगा, मैं प्रयास यही करूंगा कि डेली आपको ये अपलोड कर दिया करूं गाइस। और ये मॉर्निंग में आप, ये रिकॉर्डेड सेशन है गाइस, ये लाइव सेशन नहीं है, ठीक है। मॉर्निंग सेवन ए एम पर ये रहेगा, तो आप इसको देख सकते हैं अपने दोस्तों के साथ, इसको शेयर ज़रूर कीजिएगा गाइस, ज़्यादा से ज़्यादा इसको लाइक कीजिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा मुझे कि ये सेशंस कैसे हैं। अगर हेल्पफुल रहते हैं आपके लिए तो मैं डेफिनेटली इसको कंटिन्यू करने जाऊंगा गाइस। और ज़्यादा से ज़्यादा अपडेट के लिए, इसकी पीडीएफ पाने के लिए आप मुझे इस टेलीग्राम ग्रुप पर फॉलो कर सकते हैं। और बाकी कोई भी क्वेरी है तो आप मुझे मेरे व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज कर सकते हैं। और गाइस ये याद रखिएगा, ये जो करंट अफेयर है इसका हम जो प्रैक्टिस करने जाएंगे वो आपके वीकली करंट अफेयर शो में करने जाएंगे। तो वीकली में मैं आपको कम से कम 70 प्लस एमसीक्यू कवर कर लेके आऊँगा, जिससे ये जो daily current affair, theoretical current affair है, इसका आपका प्रैक्टिस पूरा हो जाएगा। So bye bye, take care, thank you so much for watching this video.